हेलो फ्रेंट्स कैसे आप सब हाजी क्या हाल चालेजी आप लोग की मैसल वरुण जयान एंड स्वागत आप सभी का मेरे इस यूटीब चैनल पर इस वीडियो इस एक्स्क्लूसिबली फॉर सीए फांडेशन स्टूटिंग्स जिन्हों ने अभी अभी अपने एक्जान दिये तैट इस यूर निवंबर 19 में जिन लोगों ने एक्जान दिये आगे किस तरीके से बढ़ना है इस टाइम पीरेड को जब तक रिजल्ट नहीं आता किस तरीके से यूटिलाइज करना है इसकी कुछ प्लैनिंग में आप लोगों के साथ डिसकस करने जानों पूरी वीडियो को देखिएगा अंत तक देखिएगा बीच में छोड़के आएगा लगबख हमारा जैन्वरी के मत में जाकर जैन्वरी पंदरा के बाद 15 से 20 के बीच में आता है लेकिन आप मान को चलिए 15 के बाद आएगा तो हमारे पास अब कितना टाइम पिरिड बचा है नवंबर के 10-15 दिन बचें दिसंबर पूरा बचा है और जैन्वरी भी आपका आदे से जाधा बचाए किस तरीकिसम इस पीरिड को यूडिलाइज करें क्या आप इसको बिल्कुल वेस्ट कर दें इंजॉय करें घूमे फिर एश करें सर सब कुछ कीजिए घूमिये फिर एश कीजिए कोई मनाई नहीं है लेकिन एक प्लानिंग माइंड में होनी जिए एक माइंड मेकप आपको करके चलना पड़ेगा कि मेरे को अब आगे क्या करना है कि प्लानिंग के लिए सर मैं अपने जो स्टूडेंट्स है उनको तीन कैटिगरी में डिवाइड कऱा हे गया हे सबसे पहली तो वह कैटिगरी जिनोंने अटेंट अपना कर दिया स्किप C.A. Foundation जिन्होंने क्या कर दिया जी अपना अटेंप्ट कर दिया या पिर जिनको डाउट है जिनको डाउट है और जिनके मन में देखो एक्जाम करके आते हैं तो हमें पता होता है कि हमारी परफॉमेंस कैसे नहीं है जिनको डाउट है जिनको लगता है कि सर मैं पास नहीं हो भागवा या जिनों ने अटेंट स्किप कर दिया उनके लिए तो सर कोई भी प्लैनिंग नहीं है स्टार्ट यॉर स्टड़ीज स्टार्ट यॉर स्टड़ीज आज होगी 21 तारीक आपका एक्जाम था 19 तारीक को 19 तारीक ठीक है वो दिन गया 20 तारीक पूरा इंजॉय कर लिया हो गया आज का भी दिन आलमूस कदम हो कि मैं वीडियो शांग के टाइम पे डावरो तो ये वाल ले चुगे जिन्होंने क्लासे नहीं लें जो सटड़ी करें तो कोई बात में सर यूट्यूब पे वीडियो देगे मुझ से कनेक्टेट रहें मेरे से अगर कोई डाउट है तो मेरे को मेसेज किये सर ये वाली वीडियो बना तो तो मैं बना दूँगा कोई परिशानी कोई दिक्कत वाली बात में है लेकिन आप आपको अपनी स्टेडीज को स्टार्ट करना है अगर आपकी प्रिप्रेशन अधूरी थी और आपने अटेंट स्किप किया वैसे तो ऐसा करना नीच यह लेकिन अगर आपने कर दिया तो कोई दिक्कत नी है अब आप सर हाड़ वक कीजिए जी जान लगा दीजिए दिन राते कीजिए और कोशिश कीजिए कि मुझे अब में अटेंप में रैंक लेकर आना कोई बहुत मुश्किल बात नहीं है इसली रैंक आ जाते क्यूंकि कोर्स कंटेंट बहुत कम है रैंक लाओगे तो कुछ बात बनेगी अब आप आप सकते हैं आपका जो गोल होना चाहिए आपको टार्केट होना चाहिए वह आपको लानी है रैंक के लिए आपकी मुल्टिपल टाइम्स रिविजिन होंचे क्योंकि सर अभी तक जो आपके पास ताइम था अगर आपने वेस्ट किया तो कोई बात नहीं अगर आपने यूटि किया है तो आपने एक बार तो रिविजन करके रखी होगी या पूरी तरीके से नहीं लेकिन आधी रिविजन करी होगी फिर भी आपके पास कितने टाइम बचाहिए थे कि में में एक्साम क्या आपके बाद दिसेंबर जैनुरी फेबरी मार्च एपरन पांच महीने बज़ जोब्य तो मैं श्रूरी ने बचाहिए तो यह इंद्धन वी मुझे में अपना कोर्स को तीन बार रिवाईय nós आपको कोई दिककत परिषानी है कि सीरीज वगरे किसे कंडर कर नहीं है मुझे को किजिए description में मैं हर वीडियो में अपनी detail देता हूं तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं email कर सकते हैं call भी कर सकते हैं अगर call नाउट हो तो मुझसे contact किजिए test paper मैं आपको बना के दूँगा even check भी करके दूँगा पिछले कुछ आप student से पूछ भी सकते है feedback भी लिसकता है जो बच्चे मुझसे पड़े भी नहीं होते हैं फिर भी मैं उनको test देता हूं और उनके check करके उनकी performance भी बताता हूं उनको revision classes में भी बुलाता हूं तो आप लोग connected रहेगा free of cost revision होती है free of cost test होती है सर मैं चाहता हूँ कि बच्चे पास हो जाएं कमाई तो सर कमाई की जरीए बहुत है कमाई तो हो जाएगी कमाई की कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आप लोगों का result अच्छा नहीं जाए जो बच्चा afford नहीं कर सकता जो बच् कमिया बताऊंगा उनको revision classes में बुलाऊंगा और target दे के चलूँगा कि बच्चे आपका accounts का exam मैं अच्छे से clear करवा दूँगा ठीक है जी सर ओके अब बात आती है यह तो थी बात जिनके जिन्हों है टेंट स्किप किया है जिनको मिन में डाउट है कि हम पास नहीं हो पाएंगे उसके बाद जो category आती है हमारी आती है सर confident students जिनको पता है सर मेरे exams तो हो गए बहुत अच्छे और मैं 100% पास कर जाओंगा देखो 100% तो मैं कभी नहीं कह सकता जिनको पता है कि मैं पास कर जाओंगा 90% की शॉरिटी लिलता हूँ जिनको पता है कि सर मैं तो पास कर ही जाओंगा इस exam में बहुत अच्छे या फिर वो students कि इस जिनको लगते है सर, exams तो हो गए मेरे और बुरे भी नहीं होए अच्छे नहीं है लेकिन हो गए है ठीक और जिनको लगते है जिनको डाउड है जिनको लगते है सब कुछ करके नहीं आया मैं मजा नहीं आया एक्जाम्स देने में मुश्किल है पास होना यह क्या होगा कैसे पर रिजल्ट राएगा क्या करतना चाहिए बगर बगर ठीक है लेकिन मैं इस अगर आपके एक्जाम्स अच्छी हो है तो आपको क्लेर करने से कोई भी रोक नहीं सकता अगर आपने अच्छे से पढ़ाई करी थी मैनत करी थी तो यह क्या करना चाहिए सर्स्टार्ट यॉर्ट क्या बात करें सर्स्टार्ट बिल्कुल सर्स्टार्ट की प्रिप्रेशन को आपको स्टार्ट कर देना चाहिए एक दो दिन का रेस्ट लेके कोशिश कीजिए नेक्स्ट वी कॉणवर्स 25 शबिस तारिक से आप लोग अपनी सीए इंटरमीडियेट की तैयारी पर लग जाए क्योंकि इसके सर्स्टार बहुत सारे कारट है पहली चीज़ पहली चीज़ सर आपका जो प्लान होना चाहिए कि नवंबर अगर आप रिजल्ट क्लेर कर जाएंगे तो नवंबर 2020 में आप लोग का अटेम्ट होगा सीए इंटर का सीए इंटरमीडियेट का आपका पड़ेगा अटेम्ट तो सर आपको पहले से ही अपना माइड मेकप करके चलना है कि मेरे को सीए इंटरमीडियेट के नवंबर 2020 में बोथ ग्रुप्स देने बच्चे क्या गलती करते हैं बच्चे रिजल्ट आने के बाद डिसाइड करते ह है और सिंगल ग्रुप देना है और जादा तर बच्चे सर सिंगल ग्रुप में चले जाता है रिजल्ट आने के बद आपके सरफ आठ महीने बचेंगे और आपको पता होगा सर आठ महीने में आठ सिप्यक करना मुश्किल है इसलिए बच्चा शिफ्ट कर जाता है सिंगल ग वह आपके बनते है सर 8 वहीने तो आपको इस category पे जाना है आपको December to October that is your 10 months में आपको अपने इस force को prepare करना है और 10 वहीने में आप बोध ग्रूप की preparation अच्छे से कर सकते हो with revision कुछ बच्चे यहां 8 मीने भी कर लेते हैं सर वह 8 मीने मुझे पता है किस तरीके से करते बच्चे कोर्स तो पूरा कर लेते हैं लेकिन effectively revise नहीं करते हैं पर हो जाती है सर उनकी performance और rank का target आपको क्या करना है सर November 2020 में CA Intermediate में अपने आपको target देना है गोल देना है सर में CA Intermediate में rank लेकर आनी ही आनी है और सर रैंक आएगी तब जब आप बोध ग्रुप्स साथ में दोगे एक तो यह institute के rules है कि बोध ग्रुप्स आपको साथ में देनी है बोध ग्रुप से बहुत सारे advantage होते हैं एक तो rank का advantage हो गया दूसरी चीज क्या होती है कि बोध ग्रुप में set off का benefit मिलता है set off का benefit मतलब group 1 और group 2 जैसे कि आपको पता है सर ग्रुप 1 में हमारे पार चार प्रेपर है कॉल को से accounts, cost management accounting, tax, law और group 2 में आपके पास है सर, advance accounts, audit, EIS, SM and FME code set off क्या होता है, set off होता है सर, हर group में आपको aggregate 202 number चीए, इसमें भी pass होने के लिए 200 चीए, इसमें भी pass होने के लिए 200 चीए, अगर मान लोग किसी reason की वेज़े से, आपके group 1 में रह जाते है 160 marks और group 2 में आ जाते है 240 marks, तो सर, total करके देखा जाएगा, 50% बन रहा है नहीं बन लेकिन आप अलग-अलग देते तो सर, आपका group 1 क्या होता, यहाँ पर clear नहीं माना जाता है, आप लोग group 1 में रह जाते हैं, this is your set of benefit, यह कब मिलेगा जब आप both groups देंगे, तो एक तो benefit क्या होगा सर, rank तभी आईए जब आप both groups दोगे, set off का benefit मिलता है both groups में, और सर, दूसर firm, कोई भी CA firm, group 1 clear student को लेती नहीं है easily, क्योंकि उनको पता है कि सर, दो मेने बाद फिर वो exam preparation के लिए leave मागेगा, तो वो पहले आपको बोल देते हैं, कि आप both groups पहले clear करके आईए, फिर अच्छे से हमें, धाई साल, तीन साल दीजिए, हम आपको काम से आईए, तो एक आर परेशान करने वाले subject आते हैं, audit and EICism, यह नहीं कह रहा है कि यह subject tough है, यह subject परेशान करने वाले इसने हैं, क्योंकि सर, बच्चों की performance इसमें थोड़ी खराब है, क्योंकि बच्चों को strategy नहीं पता, तरीका नहीं पता है कि subject को किस तरीके से पढ़ा जाए, तो इन दोनों क कि जो कमी होगी, वो आप यहां की advantage है, यहां की majority से दूर कर सकते हैं, ठीके सर, तो आपको target है रखना है कि November 2020 में I have to appear for both groups, और target करके चलिएगा rank लेकर आनी है, ठीके सर, ओके, और अगर आपको both group नी preparation अच्छे से करनी है, तो आपको अपनी पढ़ाई को December से, मतलब December to October, य ठीके सर, यह इतनी सारी बाते आप क्यों बता रहे हूं, यह इतनी सारी बाते इसलिए बता रहे हूं, क्योंकि सर मैं खुद अब CA Intermediate का batch announce कर रहा हूं, on 26th of November, 26 November से सर, AOC में CP Center पर मैं अपना batch announce कर रहा हूं, वैसे batch की details मैं आपको description में दे दूँगा, अपने contact details दे यह सब चीजें सर, मैं आप लोगो बता रहा हूं, मैं कोई marketing नहीं कर रहा है इस वीडियो में, मैं यह नहीं कहा रहा हूं, आईए मुझसे batch join कीजिए, लेकिन सर मैं आपको एक general guidance दे रहा हूं कि अब आपको time waste नहीं करना चाहिए, अगर आपको both groups करना है, चाहिए आप self study अच्छ होगे लेकिन थोड़ा सर डर है, एक्जाम्स अच्छ होगे तो सर आप भी पास हो जाएंगे, ठीके सर, तो यह तो बात है थी in students के लिए, कि इनको अपनी straight away CA intermediate की त्यारी को start कर दीना चाहिए, और जो students सर attempt skip कर चुके है, या जिनको लगता है कि पास में हो तो मुझसे contact कीजिए सर, सारी चीज़े मैं आपको अराम से provide कराऊंगा, लेकिन सर आपको मुझसे बात करनी पड़ेगी, मुझे बताना पड़ेगा, ठीके सर, सर मेरा phone number वगरा है, वो सब कुछ आपको description में मिल जाएगा, ठीके सर, यह कुछ बात है दी जो मुझे आप ल ज्यादा share कीजिए, ठीके जी, चलिए फिर, मिलेंगे एकली वीडियो में, till then take care of yourself, bye bye